Namaskaar dosto, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का computer practical lab में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे how to use Google Docs online. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
मैं अपने गूगल क्रोम में आ जाता हूँ और आप यहाँ पे गूगल क्रोम में अपने लिखेंगे गूगल डॉक और यहाँ पे ये फर्स्ट वाले लिंक को ओपन कर लेंगे और ये डॉक्स आ रहा है फर्स्ट में और यहाँ पे इसको क्लिक करके ओपन कर लेंगे और यहाँ से अपनी आईडी को लॉगिन कर लेंगे। ये आपके ड्राइव में फिर मटेरियल जो है सेव होगा। मैं दिखाता हूँ किस तरीके से काम करेगा। चलिए पासवर्ड डाल लेते हैं और यहाँ से इसको ओके कर देते हैं। अब देखिए कुछ डॉक्यूमेंट ओपन हो गए हैं काफ़ी सारे। आप यहाँ पे इसको ब्लैंक वाले को सिलेक्ट कर लीजिए और ये देखिए कुछ एम एस वर्ड की तरह ये खुल गया डॉक्यूमेंट। और यहाँ पे आप देखेंगे कि अपने डॉक्यूमेंट में जब क्लिक करके आप यहाँ पे कुछ टाइप करेंगे तो यहाँ पे मटेरियल आपका ऑटोमेटिक सेव होगा। कैसे, चलिए देख लेते हैं एक बार। तो मैं यहाँ पे कुछ टाइप कर रहा हूँ और ये टाइप में कर रहा हूँ तो सिस्टम थोड़ा सा हैंग हो रहा है। बाकी मैंने लाइन जो है लिख दी है और ये थोड़ा सा देर में आई, देखिए आ गई। और ये चीज़ यहाँ पे देखिए ये दिखाता है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बोल्ड कर ले दिया कर लेता हूँ मैं इसको। और यहाँ से देखिए ऊपर यहाँ पे एक लाइन आ रही होगी, ये आ रहा all change save in drive. आपके ड्राइव में ये मटेरियल सेव होता रहेगा ऑटोमेटिक, जैसे जैसे टाइप करते रहेंगे ऑटोमेटिक ये सेव होता रहेगा। अगर आप चाहें तो इसे डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए वहाँ पे सेविंग लिखा रहा है। अब इस टाइम मैं कुछ टाइप करता हूँ तो सेविंग लिखा आता है और जब रुक जाता हूँ तो वो सेव हो जाता है। और देखिए यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे क्लिक करके इसको अपने डॉक्स फाइल में इसको डाउनलोड कर लीजिए। नीचे देखिए डाउनलोड हो गया। यहाँ से इसको ओपन करके अपनी फाइल को आप किसी भी तरीके के यूज़ में ले सकते हैं इसे। और ये एक अच्छा ऑप्शन है आपका, ऑनलाइन जो है डेटा सेव होता रहता है। यहाँ पे आपको कंट्रोल एस करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ ऑटोमेटिक आपका मटेरियल सेव होता रहता है। तो दोस्तों ऐसी और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब।